स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिप आमबेड़कर ओपन युनिवर्सिटे नमस्कार मेत्रो आजे आपणे सब्दकोष्णू मुल्यांकन युवर्लेशन आफ डिक्सनेरी विसे चर्चा करेशू अगाउना एकम्मा सब्दकोष्णी चर्चा खुबज उप्योगी अने महत्वपून स्तरोतना स्वरूपे करी सब्दकोष्णी मुख्य विसेश्था, वैकल्पिक नाम, जेवा के थिसोरस, सब्दसंग्र, उप्रांत थिसोरस अथ्वा विस्वकोष्ण अब्बे कक्षनना संदर्बस्त्रोतना गुणनने एक बिजा साथे भेडवीने सब्दकोष्णी संकलं अंगेनी चर्चा करी सब्दकोष्णी उप्योगी उप्योगीता विशेनी माहिती आपी, जुदा जुदा प्रकार्ना सब्दकोष्णी माहिती स्पष्टरिते समझाववा माटे, सब्दकोष्णा उदाहरण पन आप्या संशोधनमा प्रगतीने कारणे नवा सब्दकोष्णी उप्रकाशन अने जुना सब्दकोष्णी संशोधीत करी वधारेमा वधारे शुद्धता अने योग्यता साथे नवी आवरुतियो बिश्त्रुत माहिती साथे नवा स्वरुपे प्रकाशित्तती होई छे कोई पन ग्रंथाले माटे बधाज शब्दकोष नी खरीदी करवी शक्य होती न थी आव प्रान्त कोई पन सब्दकोष ने योग्य अने परिपुन मानी न शकाई सब्दकोष विग्णान ना प्रख्यात विद्वान डौक्टर जॉन्स ने सब्दकोष नी सर्खामनी गडियाल साथे करता कईू हतु के कोई स्त्रोत न होई तेना करता बीन उप्योगी स्त्रोत नू होवू सारी वाद छे अने जे सरवस्रेष्ट छे ते पाण पुरे पुरू शुद्ध अने परिपूण न होई शक्के नवा सब्दो ना उप्योग साथे जुना सब्दो दूर थाई चे अने भाषामा परिवर्तन आवे चे आथी सब्दकोष्णी खरीदी अने संकलन करता पहला संपूण तपास अने परिक्षण करवू जरूरी होई छे सब्दकोष्णी किम्मत अने विशय वस्तु बन्यने ध्याने राकिने तेनू मुल्यांकन करवू पड़े आथी सब्दकोष्णी मुल्यांकन केवरीते करीशू ते विशे जोहे तो तेना मुल्यांकन माटेना मापदंडो विशे चर्चा करवी पड़े तो ही आपने तेना मुल्यांकन विशेना मापदंडो विशे चर्चा करीशू सब्द कोश्ट ना मुल्यांकन माटे ना मापडंडो जो ये तो एक अधिक रुटत ता अथोरिटीज बै विशाई विस्तार अने उद्देश स्कोप अन्ड पर्पर्पर्स त्रोण सब्दोनी गोठावनी अने सब्दनु निरुपाण वर्ड अरेंजमेंट अन्ड वर्ड ट्रीटमेंट चार आकार अने स्वरूप फॉर्मेट पांच मी विसेश्ता जो ये तो विसेश्ट विसेश्ता अतरीके तेनो समावेस्थाई छे स्पेशल फ्यूचर्स आम सब्दकोष नू मुल्यांकन पांच रिते करी शकाई छे एनी आपड़े अहियां विकते चर्चा करी शूँ सउत प्रथम कोईपण सब्दकोष नी अधिक रुद्ता तेना संकलनकार तथा प्रकाशक नी लोगप्रियता अने ख्याती पर आधार राखे चे आथीज भाशा सास्त्री उच्चार जोड़नी उत्पती माटे विशवना निश्णातनी मदत्ती सब्दकोष नी रचना अने त्यार बाद प्रकाशननी कार्यभाई करे चे संकलनकर नार अने निश्णातोनी अधिक रुद्तानों मुल्ल्यांकन तेनी योग्यता अने पोताना विशवक्षित्रमा तेमना योगदान परती करवामा आवे चे सब्दकोष ना मुल्ल्यांकननों मुख्य आदार तेनों प्रकाशक छे जेमजेम भाषामा नवा शब्दों उमेराता जाए अप्रचलित शब्दों रध थाए त्यारे सब्दकोष मा सुधारा वधारा करी चरूर होई सुधारा वधारा करवानी चरूर होई चे आथीज जे सब्दकोष ने नियमित अध्यतन राखवामा आवे तेनी अधिक रुद्ता वधारे होई चे M कहवाई छे सब्द कोष्णा प्रकाशन मा किटलाक प्रकाश कोई लोकपरी एता मेडवेल छे दाखला तरी के उदाहन मा अपड़े जोई एतो United State मा McGraw Hill, G&C, Merriam, Funk & Wagnall Britain मा Oxford University, Bogman, Cambridge चिवा प्रकाश कोई सब्द कोष्णा प्रकाशन मा निपमोणता मेडवेल छे ते वह सब्द कोष्णा प्रकाशन करी नियत समयमा सुधारा वदारा करी नवी आवरूति पन प्रकाशित करेल छे Elsewhere अनने पैग्वीं प्रकाशको पन अन्यक विश्यना सब्द कोष्णा प्रकाशन करेल छे PPT मा बत्ताव्य मुझब जुदा जुदा सब्दकोष्णा प्रकाशको जो था ओक्सपर्ड, कैम्बरीज वगेरे प्रचलित प्रकाशको छे हवे आम एनी अधिक रूत्ता माटे नी आपडे चर्चा करी सब्दकोष्णा हवे आपणे विशय विस्तार अने उद्देश सब्दकोष्णा संकलनकार द्वारा सब्दोनी पसंगीना आधार अने सब्दबंडोडना आकारनू परिक्षण करीने विशय विस्तारनू मुल्यांकन करवामा आवे चे सब्दकोष्ण विस्तार अने उद्देशनू मुल्यांकन परिचय अने प्रस्तावनाना अभ्यास्ति करी शकाए जे प्रकारना वाचकोँ माटे तेनू सर्जन करवामा आवे होई अने जे स्त्रेणी अंतर्गत तेनी गणना करी होई तेना आदारे सब्दकोष्ण विद्देशने नक्की करी शकाए अहीं आपने पिपीटी मां बता व्यू छे M. पकवत कोमंडणनी प्रस्तावना जोता तेनों विद्देश जाने शकाए छे 3. शब्दोनी गोठावनी अने शब्दनू नेरोपाण सब्दकोष्ण ना मुल्लेंकरना माब्लन तरीके सब्दनी कोठावनी अने सब्दनू निरुपण जो ये तो वर्ड अरेंजमेंट एंड वर्ड ट्रीटमेंट विशे चर्चा करी है तो सब्दकोष्ण नों सरवडताथी उप्योग करी शकाए उप्योग करी शकाए ते माटे मोटा भागना सब्दकोषों माँ सब्दोने कक्कावारी करम मां कोठवा मां आवे छे परन्तु जे सब्दकोष ना उप्योग नी मार्ग दर्शी का आपेल होए जे सब्दकोष मार्ग दर्शी का सहीत प्रगट करवा मां आवे होए ते सारी रिते तैयार थल सब्दकोष कहवाई उप्यकर्ता माटे उप्योग अंगे नी मार्गदर्शी का खुबज उप्योगी थाई छे सब्दकोष नू नोधनू स्वरूप, क्रम, तथा गोठावणी मा एकरूपता अने संकेत नी विधी सपस्ट होवी जोईए बधा सब्दकोष मा जोडणी, उच्चार, तथा व्याकरणी द्रश्टिये दरेक सब्दकोष माटे संकेत शब्द, विन्यास, व्याक्या, प्रयोग, समानार्थी औने विरुद्दार्थी शब्दनो उल्लेक करवामा आवे छे आम सब्दकोष नी अंदर विवीद रिते एनो उल्लेक करेलो होई छे उच्चारणोंने भासा जिन्होनी सहायताती सपस्ट करवामा आवे छे अने तेना भेदने पन सपस्ट करवामा आवे छे अवाजना प्रतिकोथी व्यक्त करवामा आवेल उच्चारणोंने एज अवाज मात्र थे उडखवा जोए जुदा जुदा देशनी जोड़नी नी विवीत्ताने सपस्ट उल्लेक करवो जोए तुंकाक्षरो स्वयम सपस्ट थवा जोए उप्यकरताने संदर्व जोवामा सूसंगत्ता रहे ते माटे तुंकाक्षरोनी चावी सरुआत के अन्तमा आप्वी हवी जोए पीपीटी मा दर्शाव्यमुजब द ऑक्सपर्ट इंग्लिस डिक्सनेरी ये गोठावनी वीशेनी माहिदी आपेल छे आकार स्वरूप फॉर्मेट येनू चाथ्वी विशेष्टा मुल्यांकार माटे नू माप्ड़न जो ये तो आकार अने स्वरूप फॉर्मेट सब्दकोष्णा स्वरूप माटे तेनू आकार, बांधणी, कागल, छापकाम वगेरे सब्दकोष्णा मुल्यांकानना महत्वना माप्डण्ट है छे तेनू भवतिक स्वरूप सरड थाती उप्योग मा लई शकाए तेवु हवु जो ये आकार, माधणी, कागल, छापकाम वगेरे आकर्षक हवा जो ये पीपीटी माया दर्शावा मुझब दा ओक्सपर्ट इंग्लिज डिक्स्नेरी नो आकार स्वरूप आकर्षक छे कद, सब्दकोष्णा कद तेनी लंबाई, पहडाई, जाडाई अने तेमा समायल महितिनी व्याप्ती अने नोधोनी संख्या उपर आधर राके छे एक भागना सब्दकोष्णे बदले वधारे भागवाडा सब्दकोष्ण पसंद कराये छे तुनका अने जाडा ग्रंत नी तुल्ना मा लांबा अने पातडा प्रंत वापर वामा वधारे अनुकुडता रहे छे बांधणी सब्दकोष्ण नों उप्योग वधारे थतो होवा थे पाका पूठा वड़ा सब्दकोष्णे पसंद करवा जोईए कागड सब्दकोष्णा मुल्यांकन नी अंदर कागड पन एक महत्वनों हिस्सो होई छे सब्दकोष्णा उप्योग मा अगवडता उपी न थाय ते माटे अपार दर्शी परन्तु पतला कागड नों उप्योग करवो जोईए चाडा कागड ती कोष्णा वजन अने पहडाई वधारे थाय छे वधारे वजन बाड़ा जे कोष्ण होई ये पकडी ने आपड़े वांची नती शकता कि आपड़ी सुता सुता माचवा होई के जोवा होई ते जोई नती शकता होता येनना विशीष्ट जे विशेष्ट आओ चे एमायनू मुद्रण पन बहुच भागवजवे चे सब्दकोष्ण ना टेक्निकल अने आंतरिक मुद्धा उपर पन ध्याना पूजो ये जेम के मुद्रण नी आकार स्वष्टता मोटा आक्षारो माँ छापकाम सब्दनू मध्यमा स्थान अक्षर माटे नी अनुकरम मनिका पोठा हांश्या चित्रो वगेरी मुद्रण माँ महत्वनू भागवजवे चे जे सब्दकोष्ट नी खास्यत ने प्रोश्चा हीत करे छे सब्दकोष नी विशिष्ट खास्यतों मा यहनू स्वरूप यह आकर्शक स्वरूप होँ जुए सब्दकोष नू स्वरूप सुन्दर, मनोहर आने आकर्शक होँ जुए जोनार ने तेनू स्वरूप जोई ने ते जोवानी इच्छा जागे तेवू होँ जुए विशीष्ट खास्यतो, स्पेशल फ्यूचर ए विशे चर्चा करिये तो ए एनी एक महत्वनी खास्यतो जे त्वरित संदर्व स्त्रोतना साधन तरीके किटलाक शब्द कोशो कार्य करता होई जे सामाने अने विशे शब्द कोश मा विश्वकोशो नी विशेस्ता होई छे तेने परेणामे सब्द कोश नी किम्मत बदारे होई छे विशीष्ट खास्यतो जोईये तो आकार, जन संख्या अने अन्य वस्ति गणतरीना आंकडा साथे जुदी जुदी जग्यानी पउगोलीक अने अित्यासीक माहिदी अपेल होई जुदा जुदा क्षेत्रो नी महान व्यक्तियो ना जिविन चरित्र नी रुप्रेखा अपेली होई ख्यात नाम, सामाजिक, राजनाइतिक, आर्थिक, धार्मिक, सेक्षनिक संस्थाओ अने संगठो ना नाम जेविस्वकोष्मा अपेला होई जेनी व्याख्या मुश्केल होई एवा सब्दोनु वनन, सब्दोनु चित्र लिखन, मान चित्र सब्दकोष्मा अपेला होई तोल मापना, कोष्टको अपेला होई फुलो, भडो, वनस्पती, जन्तु, पसु, पंखी, जन्त्रो अने मोटर कारो ना रंगबे रंगी चित्रो साथे उद्रती रंगो अने आकार पन अपेला होई आ विशेस्ता उप्रांत, तुंका अक्षरो, परियाय, चिन्हो, प्रतिको, उच्चारो, तुलनात्मक कोठावो भिन्न विशेवमा वप्रता शब्दो, मुहावरा, वगेरेनो पन समावेश करवामा आवेव होई ते सब्दकोष सवती विशेस्ट गणाई, सारो गणाई आप मुल्यांकन मा मुद्धावने ध्यान मा राखीने आजर सब्दकोष नू मुल्यांकन थाई शके आप सब्दकोष नी मुल्य अने उप्योगी तना मुल्यांकन करवामाटे उप्योगी माप्दन्डो नी चर्चा करी यहां PPT मा दर्शावे मुझब जियोग्राफिकल डिक्सनेरी सेंसर्स जियोग्राफिकल डिक्सनेरी दिस्ट्रिक्स सेंसर्स हैंडबुक ते तेनू उदाहन छे हवे आपने एक सामान्य ग्रंथ औने संदर्ब ग्रंथ शब्द कोस्ट चे ए संदर्ब ग्रंथ चे औने सामान्य ग्रंथ औने संदर्ब ग्रंथ नी अंदर सू तफावत होई चे ए विशे थोड़ा मुद्दा विशे चर्चा करी शू तो पहलो एक तो उद्देश सामान्य लेखक, सामान्य ग्रंथ मा जो ए, तो सामान्य ग्रंथ नो लेखक, सामान्य व्यक्ति होई छे, जारे, संदर्ब ग्रंथ नो लेखक, विध्वान अत्वा, उच्य योग्यता प्राप्त करेल, व्यक्ति होई छे, एज रिते तेनो प्रकाशन, सामान्य रिते सामान्य ग्रंथ प्रकाशन कोई पन प्रकाशन करी शक्ये छे जारे विशिष्ट ग्रंथनू संदव ग्रंथनू प्रकाशन कोई विशिष्ट प्रकाशक लोगप्रिय के प्रसीद्ध थायलो प्रकाशक करे तोज तेनू महत्व होई छे महीती साधा ग्रंथ ने अंदर जे महीती आपेली होई छे ए महीती कोई पन रिते प्रामाणित करी शकाती नती जारे संदर प्रंथ ने अंदर महीती जे आपफामा आवेली होई छे इप्रामाणित होई छे अध्यान साधा ग्रंथनू अध्यान आपणे करता होई त्यारे प्रथम पानाती माणी ने छिल्ला पाना सुधी आपणे तेने वांची शक्किये छे जारे संधव ग्रंथनू अध्यान वांचन सडंकरी शकातू नती एनू वांचन अमुकच पेज आपणे जे महत्वना मुद्धा ओजोईता होई ए पुर्तु पेज कोली ने आपणे एनू वांचन करता होई ये छे स्वरूपने आकार सामाने ग्रंथमा माहितिनू निरूपन स्वरूप फक्रा प्रक्रण भाग स्वरूपे होई छे जारे सं उप्योग वी से वीचारिये तो सामान्य ग्रंथ नो उप्योग सामान्य व्यक्ति करे चे ग्रंथालाईनी बाहर तेने अपवामा आवे चे एटले के ते दे होय चे जारे संदर्व ग्रंथ नो उप्योग ग्रंथालाईनी अंदर ज थाई शके चे एटले के ते अदे होय चे उप्योग करता वर्ग, उप्योग माजे मांगड बतावी तेम के सामान्य ग्रंथनों उप्योग, सामान्य वाचक करे छे, जारे संदर्भ ग्रंथनों उप्योग विसीष्ट प्रश्ण ना जवाब माटे, माहीतिनी आवशक्ता माटे, विसीष्ट प्रकार ना वाचक करे छ कद सामान्य ग्रंथ नूं कद जो ये तो सामान्य होई चे जारे विशेष्ट ग्रंथ नूं कद विशाड होई चे वल्यूं मां होई चे पानानी संख्या जो ये तो संदर्प ग्रंथ मां पानानी संख्या आसरे 200-300 वच्चे नी होई चे ए मध्यम कद ना होई चे जारे संदर्प ग्रंथों मां पानानी संख्या वधारे होई चे ते मल्टी वल्यूं मां पणावता होई चे सामान्य ग्रंथ करता खुबच तेना पाना वधारे होई छे टकाउनी रिते जोई तो सामान्य ग्रंथ नू बाइंडिंग मोटे बागे साधू अने कागळ पातड़ा होई छे आथी तेने लांबो समय ठकी रहता नती तेनी सर्कामणी मा संदर्ब ग्रंथ ना कागळ अने बांधनी खुबच मजबूत होई छे तेनी बांधनी हाडबाउन नी होवा थी ते टकाउ होई छे मुल्य, मुल्य किम्मत, सामाने गरंथनी किम्मत, जो ये तो ते संदर्व गरंथनी तुलनामा खुबज ओची होई छे, संदर्व गरंथनी किम्मत खुबज वदारे होई छे, एटले सामाने व्यक्ति के कोई व्यक्ति ये बनी त्यांसो दी वसावी नती शक्तो हतो, गरंथ संदर्व ग्रंथ वीुषैनी सामान्य जनकारी माते उप्यो करवामा आवे छे आम सामान्य ग्रंथ औने संदर्व ग्रंथ मां सु तफावत चे ते जोय शकाय चे अने समझी शकाय चे आजे आपणे सब्दकोष्णा मुल्लेंकन ना माबडन अने संदैव ग्रंथ अने साधा ग्रंथ वच्चे नो तफावत विशे चर्चा करी अवे फरी थी मडिशू आज माध्यम द्वारा नमस्का अजे लावत विशे संदैव करें bola विशे अने सांवारा नमस्का परलावत विशे लावत विशे विशे फित्स कारी पालावत विशेष्णा।